बॉलिवुड में दोस्तों और दुश्मनों की बिलकुल कमी नहीं है। इंजाम लगाया था कि इन दोनों ने ही एक दूसरे के सीन्स काचने की कोशिश की थी ताकि सामने वाली का किर्दार ओन स्क्रीन ज्यादा पावरफुल लगे। हलाकि इन दोनों की ही बातों में ज्यादा दम नहीं था लेकिन इनकी दुश्मनी यहीं खत्म नहीं हुई। कुछ सालों बाद 2012 में रानी घट के कोल माइन इंसिडिन पर जब अजे देवगन ने पिक्चिर बनाने की सोची तो कुछ समय बाद अक्षे कुमार ने भी इसी कॉंसेप्ट पर फिल्म अनाउंस कर दी। फिर क्या था अजे देवगन एक बार फिर अक्षे कुमार से चिड़ गये। इन दोनों के बीच मानों कोल्ड वार शुरू हो गया। हाला कि कुछ कारणों के वजह से दोनों ने ही इस कॉंसेप्ट पर कोई फिल्म नहीं बनाई। हमें लगा था कि अजे देवगन और अक्षे कुमार के दुश्मनी यहीं खत्म हो जाती। लेकिन एक बार फिर जब अजे देवगन ने बैकल आफ सारा गड़ी पर फिल्म बनाने की सोची तो करण जोहर और सल्मान घान ने भी इस कॉंसेप्ट पर अक्षी कुमार को लेकर फिल्म बनाने की अनौंस्मेंट कर डाली। ये बात जब अजे देवगन को पता चली तो वो चिह गए लेकिन उन्होंने अपनी रिज़पॉइन्मेंट सल्मान घान को बताई जिसके बाद सल्मान ने इस प्रोजेक्ट को छोड़ दिया। पर करन जोहर और अक्षी कुमार ने ये प्रोजेक्ट तब भी जारी रखा। और इसी के साथ जारी रही अजे देवगन और अक्षी कुमार की दुश्मनी भी। आपकों क्या लगता है इस पर कमेंट कीजिए और ऐसी ही खबरों के लिए सिब्सक्राइब करें हमारा चानल।